हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में profit maximisation और wealth maximisation के बीच में क्या डिफरेंस होता है उसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि profit maximisation और wealth maximisation होता क्या है, और इसे हमने प्रायर वीडियो में बहुत डिटेल में डिस्कस कर रखा है ऑलरेडी, पर यहाँ पे इन शॉर्ट देखते हैं। सो बेसिकली profit और wealth maximisation दोनों ही क्या होते हैं, Financial Management में या बिजनेस फाइनेंस में जो फाइनेंशियल मैनेजर होते हैं उनका ऑब्जेक्टिव होता है। तो जो उनके दो ही मेन ऑब्जेक्टिव होते हैं, एक कंपनी की profit को मैक्सिमाइज करना, दूसरा कंपनी के वेल्थ को मैक्सिमाइज करना। लेकिन अब profit और वेल्थ में भी सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, वेल्थ को मैक्सिमाइज करना, करेक्ट। अब ये क्यों होता है वेल्थ को मैक्सिमाइज करना सबसे इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वेल्थ लॉन्ग टर्म चीज़ें होती हैं, आज का नहीं फ्यूचर की बात होती है, तो इसीलिए उसको फोकस ज़्यादा करना चाहिए। पर ये दोनों ही ऑब्जेक्टिव एक फाइनेंशियल मैनेजर्स के होते हैं, ठीक। तो अब इसी में देखते हैं कि आखिर profit maximisation का क्या मतलब होता है और wealth maximisation का क्या मतलब होता है। तो जब हम profit maximisation की बात करते हैं तो it means कि जो भी स्ट्रैटेजीज, स्ट्रैटेजीज बिजनेस में फाइनेंशियल मैनेजर के थ्रू ऑप्ट की जा रही हैं जिससे कि जो रिटर्न है, जो profit है वो मैक्सिमम हो सके, तो हम उसको क्या कहते हैं, profit maximisation, ठीक। इसी तरीके से अगर हम इसमें बात करें कि इसमें होता क्या है, तो जो भी कंपनी होती है उनकी जो अर्निंग कैपेसिटी होती है कंपनी की, जब हम उनकी अर्निंग कैपेसिटी को इंक्रीज़ कर देते हैं तो उसी प्रोसेस को हम क्या कह देते हैं, profit maximisation. बेसिकली हम ये सब जानते हैं कि जब बिज़नेस शुरू किया जाता है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं, तो मेरा ऑब्जेक्टिव ही यही होता है किसी का भी कि हमें profit कमाना है, ज़्यादा से ज़्यादा profit कमाना है। तो profit क्या हो गया, सभी का ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक। तो बेसिकली profit मतलब क्या कि आपका जो भी खर्चा है और आपने जो भी कमाया, खर्चे को मीट आउट करने के बाद जो रिमेनिंग बचे that is your profit. तो वो profit को मैक्सिमाइज करना है ना, कि आपके सारे एक्सपेंसेस पूरे हो जाएं उसके बाद भी आपका एक्स्ट्रा रेवेन्यू बने, तो वो आपका profit कहलाता है। तो अब जो कुछ भी ऑप्ट करेंगे जिसके भी थ्रू आपकी profit इंक्रीज़ हो जाएगी, या तो आप अपनी कॉस्ट को रिड्यूस कर रहे हैं, या अपनी प्राइस को इंक्रीज़ कर रहे हैं, या अपने एक्सपेंडिचर्स को कम कर रहे हैं, आप जो भी कर रहे हैं जिसके भी बेसिस पे आप अपनी profit को इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो वो सब क्या कहलाता है, profit maximisation. और profit को मैक्सिमम करना, profit को बढ़ाना एक फाइनेंशियल मैनेजर का ऑब्जेक्टिव होता है। वहीं हम बात करते हैं wealth maximisation की, तो wealth maximisation मतलब वो सारी स्ट्रैटेजी, स्ट्रैटेजीज जो एक, अ, फाइनेंशियल मैनेजर ऑप्ट करता है, जिससे कि जो उस कंपनी का, बेसिकली जिस कंपनी का वो फाइनेंशियल मैनेजर है, उनकी जो वैल्यू है, उनके जो स्टॉक्स हैं, उनके जो शेयर्स हैं, उनकी मार्केट वैल्यू इंक्रीज़ कर जाए, है ना। बहुत सिंपल शब्दों में कहें तो शेयर प्राइस, आप शेयर समझते हैं, किसी भी कंपनी के शेयर्स हैं वो उस कंपनी को रिप्रेजेंट करते हैं। कंपनी अच्छी होगी तो उसके शेयर प्राइस भी बहुत अच्छे जाते हैं, कंपनी की अच्छी नहीं होती तो उसके शेयर प्राइस क्या होते हैं, कम होते हैं। तो बेसिकली wealth maximisation ये कहना चाहता है कि Wealth maximisation होगा कैसे? आप जो कुछ भी प्रोसेस अपनाइए, जिस भी प्रोसेस के थ्रू आप अपने शेयर्स की मार्केट में जो प्राइसिंग है उसको इंक्रीज कर सकते हैं, मतलब उसकी मार्केट वैल्यू इंक्रीज कर सकते हैं, तो आपको क्या कहेंगे हम कि आपने अपनी कंपनी का वेल्थ को मैक्सिमाइज किया है। ठीक है, तो बेसिकली वेल्थ Maximisation मतलब होता है जो भी आपके स्टेक होल्डर्स हैं, जो भी आपके ओनर हैं, उनके वेल्थ को मैक्सिमाइज करना, उनकी वेल्थ को क्रिएट करना, उनकी वेल्थ को और ज़्यादा करना। और ये कैसे हो सकता है? जब जितने भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज आपके पास है, जो भी हैं, आप उनको ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करिए जो आपको पॉजिटिव एनपीवी दे रहे हो। एनपीवी कैपिटल बजटिंग के उसमें आपने पढ़ा होगा कि नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है, है ना, कि आपको किसी भी प्रोजेक्ट में जो फ्यूचर में पैसा मिलने वाला है उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल लीजिए और उसमें से जो पैसा आपने लगाया है उसको डिडक्ट कर दीजिए, जो रिमेनिंग अमाउंट बचेगा वो आपका क्या होता है, एनपीवी होता है। तो जितना पॉजिटिव एनपीवी होगी, जितना ज़्यादा आप ये कमाएँगे, उतना ही ज़्यादा आपका वेल्थ क्रिएट होगा। पर जो प्रोजेक्ट होते हैं वो पंद्रह साल, दस साल, बीस साल के होते हैं। तो बेसिकली आप ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर रहे हैं जो पंद्रह बीस साल भी आपको इतना हैवी रिटर्न देने वाला है। तो ये एक लॉन्ग टर्म अप्रोच हो गया। तो उससे क्या हो जाएगी, कंपनी की वेल्थ क्रिएट हो जाती है। अगर आपको याद हो तो कोविड केसेस में जब कोविड हमारी कंट्री में आया था, तो उस टाइम पे जैसे ही हमें ये न्यूज़ मिली या जैसे ही ये चीज़ मार्केट में आई कि पर्टिकुलर कंपनी को कोवैक्सीन्स या वैक्सीन्स बनाने की जो है परमिशन मिली हुई है, या ये ड्रग्स को वो सप्लाई करेगी या ये वो बनाएगी, उन कंपनीज़ के शेयर मार्केट में तुरंत क्या हो गए, बढ़ गए। तुरंत मिली तो नहीं थी, पर गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट उन्हें मिलने वाला है या मिल जाएगा, तो इससे फ्यूचर में उस कंपनी को बहुत प्रॉफिट होने वाला है, इसीलिए उनकी मार्केट वैल्यू इंक्रीज हो गई। तो वो चीज़ कहते हैं कि आपको अगर वेल्थ क्रिएट करना, ओनर्स की वेल्थ को क्रिएट करना है, अगर बढ़ाना है, तो क्या करना होगा, ऐसे प्रोजेक्ट में पैसे लगाने होंगे जो प्रोजेक्ट आपको पॉजिटिव एनपीवी दे रहा हो। अभी जैसे अडानी की, अडानी ग्रुप की न्यूज़ आई, जैसी न्यूज़ आई कि हाँ भाई यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, चीट है एंड ऑल, जो कुछ भी है, प्रूफ हुआ या नहीं हुआ, लेकिन अगर कोई रॉन्ग न्यूज़ आती है, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आती है, तो उसकी मार्केट वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। फिर क्या करता है, कंपनी अपनी वर्किंग से, अपनी पॉलिसीज से उन्हीं जो मार्केट की जो शेयर वैल्यू है जो कम हुई है उसको वो क्या करता है, इंक्रीज करता है। तो जब वो इंक्रीज कर ले जाता है तो हम उसको कहते हैं कि उन्होंने अपनी वेल्थ क्रिएट की। तो जिसकी मार्केट कैप ज़्यादा होगी, जिसकी मार्केट वैल्यू ज़्यादा होगी, उस कंपनी की वेल्थ भी बहुत अच्छी होती है। ठीक है, सो बेसिकली वेल्थ का Maximisation मतलब क्या हो गया कि अपने स्टॉक्स मतलब या फिर मैं कहूँ अपने शेयर्स की मार्केट प्राइस को इंक्रीज करना, उनकी जो स्टॉक है उनकी वैल्यू को इंक्रीज करना क्या कहलाता है, वेल्थ Maximisation. तो that is all about profit maximisation and wealth maximisation. अब हम बात करते हैं किसकी, डिफरेंसेस की, कि प्रॉफिट और वेल्थ Maximisation के बीच में क्या डिफरेंस है। तो हम कुछ बेसिस लेंगे, उस बेसिस के, उस बेसिस पे ही प्रॉफिट और वेल्थ को डिफरेंशिएट करेंगे, राइट। तो जैसे पहला हमारा हो गया डेफिनेशन, ठीक। तो profit Maximisation क्या होता है? profit Maximisation मतलब फाइनेंशियल रिसोर्सेज का इस तरह से इस्तेमाल करिए कि जिससे कि बिजनेस ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न दे सके, प्रॉफिट कमा सके, अर्निंग कैपेसिटी बढ़ सके, तो हम उसे कहते हैं कि प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना। वहीं वेल्थ Maximisation की बात करते हैं तो ऐसे वेल्थ आप फाइनेंशियल रिसोर्सेज को इस तरह से मैनेज करिए, इस तरह से यूज़ करिए जिससे कंपनी की वैल्यू इंक्रीज हो, कंपनी की वर्थ इंक्रीज हो, है ना। और कंपनी की वैल्यू कब इंक्रीज होगी? जब मार्केट में उसकी वैल्यू बढ़ेगी। और मार्केट में वैल्यू कैसे बढ़ेगी? जब आप ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करेंगे जो पॉजिटिव एनपीवी दे रहा होगा। क्लियर है? तो that is all about wealth maximisation. अब नेक्स्ट बेसिस हमारा आता है ऑब्जेक्टिव या मोटिव। मोटिव क्या होता है? तो profit maximisation का अगर मोटिव की बात करें तो प्रॉफ-, कंपनी के प्रॉफिट को बढ़ाना, कैसे भी करके कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज हो, ठीक है। वहीं हम जब बात करते हैं वेल्थ मैक्सिमाइजेशन तो उनका ऑब्जेक्टिव होता है या उनका मोटिव होता है कि किस तरह से वो कंपनी की वैल्यू को इंक्रीज कर सके, कैसे वो, और ये कंपनी की वैल्यू इंक्रीज कैसे होती है कि कैसे उनके शेयर्स की मार्केट वैल्यू इंक्रीज हो जाए, वो मार्केट को ज़्यादा से ज़्यादा कैप्चर कर सके, गेन कर सके। तो ये उनका ऑब्जेक्टिव होता है कि ये अपने शेयर्स की मार्केट प्राइस इंक्रीज कर सके, ठीक है, जिससे उनकी कंपनी की वैल्यू बढ़े, ये उनका ऑब्जेक्टिव होता है। नेक्स्ट देखते हैं एम्फेसिस। तो मतलब ये किस ची-, किस तरह का है, इनका जो गोल होता है, ये जो ऑब्जेक्टिव होता है वो किस तरह का, कितने टाइम पीरियड्स का होता है। तो बेसिकली अगर हम profit maximisation की बात करें तो profit maximisation क्या होता है, शॉर्ट टर्म गोल होता है, शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए बना होता है, है ना। जबकि वहीं लॉन्ग, अगर हम वेल्थ मैक्सिमाइजेशन की बात करें तो वो लॉन्ग टर्म गोल है। देखिए प्रॉफिट आप कमाते हैं, बिजनेस करते हैं, हर साल जब आप अपना बैलेंस शीट बनाते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं, तो आपको हर साल का प्रॉफिट मिल जाता है कि इस साल मैंने इतने प्रोडक्ट को सेल किया, इतनी रेवेन्यू आई और हमने इतने खर्चे किए, ये मेरा प्रॉफिट है। तो वो जो प्रॉफिट आप पाते हैं वो कब का पाते हैं, आप एक साल का पाते हैं, है ना। लेकिन अगर, तो वो कैसा है, शॉर्ट टर्म हो गया। अगर आप प्रॉफिट के लिए कोई स्ट्रैटेजीज बना रहे हैं, इसका मतलब आपकी स्ट्रैटेजीज कैसी हैं, शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए, वो एक साल के लिए होंगी, ठीक। लेकिन अगर हम गोल की बात कर, मतलब, अ, वेल्थ की बात करते हैं, तो अगर आपको मार्केट में अपनी वैल्यू क्रिएट करनी है, मार्केट में वैल्यू बढ़ानी है, मार्केट शेयर्स की प्राइस इंक्रीज करनी है, तो आपको लोगों के बीच में ट्रस्ट बनाना पड़ेगा। वो एक साल का काम नहीं होगा, है ना। उसमें गुडविल वगैरह बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व हो जाती हैं, बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं। तो ये कैसा एक लॉन्ग टर्म अप्रोच होता है। तो बेसिकली जो वेल्थ मैक्सिमाइजेशन है वो लॉन्ग टर्म अप्रोच है, वो लॉन्ग टर्म गोल है, उसका टाइम ड्यूरेशन भी लॉन्ग पीरियड का होता है, जबकि वहीं पे आपका profit maximisation short term period का गोल होता है, उसका अप्रोच शॉर्ट टर्म होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं रिस्क एंड अनसर्टेनिटी। देखिए profit maximisation की अगर बात करें तो उनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या हो गया भाई, प्रॉफिट कमाना। तो प्रॉफिट कमाने के लिए उनको क्या करना है, उनको बस ये देखना है कि हमारे प्रोडक्ट की सर्विसेज जिसमें हम डील कर रहे हैं वो सेल ज़्यादा हो और उसकी सेल कैसे बढ़ाएँगे हम, और उसके बाद हमारे जो एक्सपेंसेस हैं वो कितने हो रहे हैं। अपने एक्सपेंसेस को कम करिए या जितने भी एक्सपेंसेस हैं या फिर अपनी सेल को बढ़ाइए, कैसे भी इन दोनों में से किसी एक चीज़ को बढ़ा के या किसी एक चीज़ को कम करके आप क्या कर सकते हैं, अपनी प्रॉफिट इंक्रीज कर सकते हैं। बेसिकली सेल्स को बढ़ा के, कॉस्ट को कम करके, एक्सपेंसेस को कम करके आप अपनी प्रॉफिट इंक्रीज कर सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में वो रिस्क फैक्टर को या फ्यूचर में जो अनसर्टेनिटी होती हैं उन सब चीज़ को वो ज़्यादा कंसीडर नहीं करते, मतलब उस पर उनको कोई फोकस नहीं है कि बिजनेस से रिलेटेड क्या रिस्क हैं, क्या वो चीज़ें हैं, फ्यूचर में क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है, उससे उनको नहीं मतलब है। उनको फोकस उनका किस पे रहेगा, अपनी प्रोडक्टिविटी पे, सेल ज़्यादा कराना और एक्सपेंसेस को कम करना, बस इसके बेसिस पे अपना प्रॉफिट कमाते हैं। लेकिन जब हम बात वेल्थ मैक्सिमाइजेशन की करते हैं तो चूँकि आप लॉन्ग टर्म अप्रोच लेके चल रहे हैं, आपको 10 साल, 15 साल, 20 साल की बात कर रहे हैं, आप मार्केट में अपने शेयर्स की शेयर की कैप्चरिंग बना रहे हैं, उनको ग्रैब कर रहे हैं, तो ऐसे सिचुएशन में आपको अपने बिजनेस से रिलेटेड जो भी पॉसिबल रिस्क या अनसर्टेनिटीज़ हो सकती है उन सबको रिकॉग्नाइज करना पड़ सकता है। तो रिकॉग्नाइज करना चाहिए कि अगर हम ऐसा करते हैं तो क्या-क्या प्रॉब्लम हमारे सामने आ सकती है, मार्केट में अगर ऐसा हो गया तो क्या करेंगे हम, हमारी स्ट्रेटजीज ऐसे समय पे क्या होनी चाहिए, इस तरह का सिनेरियो आया तो हमारी स्ट्रेटजीज कैसी होनी चाहिए। क्योंकि आप एक साल की बात नहीं कर रहे, आप एक लॉन्ग टर्म अप्रोच ले रहे हैं, तो यहाँ पे आपको रिस्क और अनसर्टेनिटीज़ जो भी हो सकती है उन सबको कंसीडर करना पड़ता है। टाइम वैल्यू ऑफ मनी की अगर बात करें तो चूँकि profit maximisation कैसा है, शॉर्ट टर्म अप्रोच है, तो टाइम वैल्यू ऑफ मनी इसमें कंसीडर नहीं की जाती है। लेकिन जो वेल्थ मैक्सिमाइजेशन है वो एक लॉन्ग टर्म अप्रोच है और इसलिए वो टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसीडर करता है, है ना। क्योंकि आप देखिए, मैं हमने क्या कहा आपसे कि वेल्थ मैक्सिमाइजेशन मतलब फर्म की वैल्यू क्रिएट करना। फर्म की वैल्यू कैसे क्रिएट होगी, मतलब अपने मार्केट में शेयर प्राइसेस को इंक्रीज करके। और ये सब होगा कैसे, ये सब होगा कि जब आप अपने प्रोजेक्ट को ऐसी जगह इन्वेस्ट करें जो आपको पॉजिटिव एनपीवी दे। पॉजिटिव एनपीवी का क्या मैंने मतलब बताया, पॉजिटिव एनपीवी का मतलब होता है कि आपको फ्यूचर में जितने भी कैश इनफ्लो होने वाले, फ्यूचर में जो भी पैसे आने वाले उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालिए। तो प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकलेगी, टाइम वैल्यू की वजह से तो आप प्रेजेंट वैल्यू निकल रहे हैं। दस साल बाद जो पैसा मिलने वाला है उसको आज आप लेके आ रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं, आप टाइम वैल्यू ऑफ मनी को ही तो कंसीडर कर रहे हैं कि टाइम की वजह से मनी में जो भी चेंजेस हो रहे हैं आप उसको कंसीडर करें। तभी तो आप एनपीवी कैसे निकालते हैं कि present value of cash inflow minus cash outflow, मतलब present value of cash outflow, तो जो आता हमारा एनपीवी बन जाता है, पॉजिटिव है तो बेस्ट है आपका। तो ये चीज़ आपका एनपीवी का हो जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या हो गया, टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसीडर किया जाता है। नेक्स्ट होता है बेनिफिट ऑफ मैक्सिमाइजेशन। ये वेल्थ मैक्सिमाइजेशन या profit maximisation का बेनिफिट का क्या है, मतलब कब तक आए, क्या, क्या मिलता है इसको मैक्सिमाइज करने से, क्या हमको फ़ायदा है या क्या एडवांटेज है, क्या बेनिफिट है। तो अगर हम बात करते हैं profit maximisation की, तो बेसिकली ये ये इंश्योर करता है कि आप सर्वाइव करेंगे मार्केट में, आपके बिजनेस में ग्रोथ रहेगी। भाई आप हर साल प्रॉफिट कमाते जाएंगे, आपका टारगेट है कि इस साल मुझे एक लाख प्रॉफिट कमाना है, नेक्स्ट ईयर मैं दो लाख का कमाऊंगा, नेक्स्ट ईयर थर्ड थ्री लाख का कमाऊंगा। तो आप इस तरह प्रॉफिट में अगर अपनी ग्रोथ देख रहे हैं तो आप मार्केट में बने रहेंगे। पर अगर आप लॉस बियर करने लगेंगे तो आप मार्केट से पहले ही बाहर हो जाएंगे, है ना। लॉस, अगर जो लॉस बियर करती हैं या जो लॉस मेकिंग कंपनीज होती हैं वो क्या होती हैं, शट डाउन हो जाती हैं। तो बेसिकली profit maximisation आपको सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है कि आप सर्वाइव कर सकें, आपके बिजनेस ग्रो कर सके, आप बिजनेस में ग्रोथ रहे, ठीक है, वो ये इंश्योर करता है। वहीं अगर हम बात करते हैं प्रॉफिट में वेल्थ मैक्सिमाइजेशन की, तो ये जो मेन है इसका मेन है कि आपके ग्रोथ परसेंटेज को बढ़ाना, ग्रोथ रेट को बढ़ाना। जैसे ये नहीं कि हम एक लाख, दो लाख, तीन लाख ऐसे प्रॉफिट कमा रहे हैं हर साल, नहीं, अगर हम पाँच कमा रहे हैं, पाँच परसेंट का प्रॉफिट कमाते हैं तो अब हम उसको दस परसेंट बढ़ाएंगे, उसको पंद्रह परसेंट बढ़ाएंगे, हम अपनी ग्रोथ के रेट को इंक्रीज़ करेंगे। और ये सब करने के लिए हमें क्या चाहिए कि मार्केट, जो भी इकॉनमी हमारी, जो भी मार्केट है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को होल्ड कराना, उसको मार्केट को कैप्चर करना है ना।
तो अपनी जो भी शेयर मार्केट है या आपकी जो भी शेयर कैपिटल है तो आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा दिखा सके, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी हो सके। तो मार्केट को होल्ड करके ही आप क्या कर सकते हैं, अपनी वेल्थ को क्रिएट कर सकते हैं और अपनी ग्रोथ को भी बढ़ा सकते हैं। तो बेसिकली सर्वाइवल के लिए, लॉन्ग रन में अगर सर्वाइवल की बात करें तो वो आपको वेल्थ क्रिएट करके ही देती है, तो वेल्थ को मैक्सिमाइज करके ही मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है फैक्टर इन्वॉल्व। तो कौन से ऐसे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, मतलब बेसिकली हम ये कहें कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कंट्रीब्यूट करते हैं आपको profit maximisation में या वेल्थ मैक्सिमाइजेशन में। तो अगर profit maximisation की बात करें तो वो कंसीडर क्या करता है भाई, लेवल ऑफ प्रोडक्शन। जो भी गुड्स एंड सर्विसेज आप डील कर रहे हैं उनका लेवल ऑफ प्रोडक्शन क्या है, वो चाहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रोडक्शन करें, है ना। तो बेसिकली क्या, क्या चाहेंगे कि आपकी रिवेन्यू इंक्रीज हो सके और कॉस्ट डिक्रीज हो सके, जिससे कि आपको प्रॉफिट हो सके। तो पूरे बिजनेस ऑपरेशन में फोकस क्या रहेगा, रिवेन्यू बढ़ाना, कॉस्ट को डिक्रीज करना। तो इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें आती हैं वो सब यहाँ पे कंसीडर की जाएंगी, रिवेन्यू से रिलेटेड और कॉस्ट से रिलेटेड, एक्सपेंसेस से रिलेटेड जितने भी फैक्टर होंगे वो सब यहाँ कंसीडर किए जाएंगे, ठीक। वहीं अगर हम बात वेल्थ मैक्सिमाइजेशन की करते हैं तो वेल्थ मैक्सिमाइजेशन किन चीज़ों को ध्यान में रखता है, कैश फ्लो क्या है, आपके इन्वेस्टमेंट की रिटर्न क्या है, आप डिविडेंड पॉलिसीज़ क्या मतलब बांट रहे हैं शेयर होल्डर्स को। तो ये सारी चीज़ें आपको क्या बताती हैं कि आपकी वेल्थ क्रिएट हो रही है। भैया अगर आप शेयर होल्डर्स को डिविडेंड बांटते हैं, जिस कंपनी का डिविडेंड ज़्यादा मिलता है तो हर एक पर्सन चाहता है ना कि उस कंपनी में इन्वेस्ट करे क्योंकि यहाँ से डिविडेंड ज़्यादा मिलेगा, इस कंपनी का ग्रोथ रेट अच्छा है, ये कंपनी बहुत मार्केट को बहुत कैप्चर करके रखी है। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये आपको ट्रस्ट को बढ़ाती हैं, गुडविल बढ़ाती हैं। तो ये सारे वो फैक्टर हैं जो वेल्थ को मैक्सिमाइज करते हैं, ठीक है, या उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। अब हम बात करते हैं extent and time of benefit. जैसे हमने कहा ना कि मैक्सिमाइजेशन ऑफ बेनिफिट या बेनिफिट का मैक्सिमाइजेशन क्या है कि वो सर्वाइव कराती है, वो लॉन्ग, वो आपको ग्रोथ रेट को इंक्रीज़ कराती है, मार्केट को होल्ड करके रखने में इंक्रीज मतलब हेल्प करती है। तो वैसे ही ये इस बेनिफिट को कब तक मिलता है, क्या टाइम है। तो अगर हम बात करें profit maximisation की तो येस ये शॉर्ट टर्म है, तो इसका जो profit maximisation का जो टाइम ऑफ बेनिफिट है वो भी क्या होगा, करंट फाइनेंशियल ईयर का। आप अगर खर्चा कम कर रहे हो और एक लाख की जगह दो लाख प्रोडक्शन कर रहे हैं तो आप इसी बार कर रहे हैं ना, तो आप जो भी स्ट्रैटेजी अडॉप्ट कर रहे हैं वो किस, उससे जो भी फ़ायदा होगा वो सिर्फ करंट फाइनेंशियल ईयर का होगा। लेकिन अगर आप वेल्थ मैक्सिमाइजेशन करते हैं तो इसका बेनिफिट जो है करंट ईयर से ज़्यादा जाता है, क्योंकि आप क्या करते हैं, मार्केट के शेयर प्राइसेस को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, आप लॉन्ग टर्म के प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, प्रॉफिटेबल प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, मार्केट के शेयर प्राइसेस को हाई कर रहे हैं, तो इसका बेनिफिट भी ना शॉर्ट टर्म नहीं होता, इसका बेनिफिट भी लॉन्ग अप्रोच को लेके होता है। तो इसका एक साल से ज़्यादा का बेनिफिट होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं मेजरिंग के बेसिस पे। तो profit maximisation बेसिकली क्या है कि ये, ये एक तरीके से जो ऑर्गेनाइजेशन है उसकी ऑपरेशनल एफिशिएंसी को मेज़र करता है कि आप में आपकी जो बिजनेस ऑपरेशंस हैं, आपका जो वर्किंग है वो कितना एफिशिएंट है।
तो ये उस पर वर्क करता है, ये उस, उस मतलब profit maximisation के बेसिस पे हम इसको मेज़र कर सकते हैं। बट ऑब्वियस सी बात है, अगर आपने बिजनेस किया और आपको इस साल प्रॉफिट हो गया तो आप कहेंगे ना कि हाँ हमारी सेल ज़्यादा हुई है और हमारे खर्चे कम हुए हैं। तो ये आपकी ऑपरेशनल एफिशिएंसी को बता रहा है कि आपने कॉस्ट को अच्छे से मैनेज किया है, आपने अच्छी जगह से रॉ मटेरियल वगैरह परचेज़ किया, आपने क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट बनाया, मार्केट में अच्छे से सेल हुआ। तो वो इन सब चीज़ों को बताता है कि आपकी ऑपरेशनल जो वर्किंग है आपकी वो कितनी एफिशिएंट है, तो वो उसको मेज़र करता है। वहीं वेल्थ मैक्सिमाइज अगर होती तो वो मेज़र करता है कि आपने मार-, कितना ज़्यादा मार्केट शेयर ग्रैब करके रखा है, मतलब पूरे मार्केट में आपकी कितनी ज़्यादा शेयरिंग है, कितना ग्रैपिंग है आपकी, कितना आपने मार्केट को ग्रैब करके रखा है। तो वेल्थ Maximisation उसको क्रिएट करता है। क्योंकि देखिए अगर, अगर कंपनी की वेल्थ ज़्यादा है, कंपनी बहुत अच्छी है, उसकी गुडविल बहुत अच्छी है, बहुत ट्रस्टेबल कंपनी है, तो मार्केट भी उसका ही होगा। मार्केट में जो कैप्चरिंग होती है मार्केट की वो भी उसकी होगी। जब मार्केट में ज़्यादा कैप्चरिंग आपकी होगी तो बट ऑब्वियस सी बात है आपकी शेयर प्राइसेस भी इंक्रीज़ करेंगे धीरे धीरे। तो ये चीज़ें हैं कि वेल्थ Maximisation मेजर करता है कि आपने कितना ज़्यादा मार्केट होल्ड करके रखा, क्या आपकी शेयर प्राइसेस की कंडीशन है। ठीक है, सेंटर ऑफ फोकस की अगर बात करें तो मेन, मेन फोकस किस बात पे है, तो अगर हम बात करते हैं प्रॉफिट की तो वो उनका मेन फोकस होता है कि एफिशिएंसी को इम्प्रूव करे, जो ऑपरेशनल एफिशिएंसी है ना उसको इम्प्रूव किया जाए। तो उसके लिए वो क्या करेंगे, कॉस्ट को कम करने की कोशिश करेंगे और जो भी उनके रिवेन्यूज़ हैं उसको बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो जो भी प्रॉफिटेबल आउटपुट है उसको मैक्सिमम करें और जो कॉस्ट है उसको कम करें। तो यही हम ये कह सकते हैं कि जितने भी इनपुट है उससे ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट तैयार कर सके, जिससे कि हमारा रिटर्न ज़्यादा हो, हमारा प्रॉफिट ज़्यादा हो। तो एफिशिएंसी को इम्प्रूव करना इनका मेन फोकस होता है। वहीं अगर हम बात वेल्थ Maximisation की करते हैं तो ये जो कंसंट्रेट करते हैं वो किस पे करते हैं, वो, अ, शेयर मार्केट प्राइस जो कंपनी की है, मतलब कंपनी के शेयर्स की मार्केट में जो प्राइसिंग चल रही है उसको इंक्रीज़ करने पे उनका फोकस होता है, क्योंकि वो इंक्रीज़ हुई तो बट ऑब्वियस सी बात इनकी वेल्थ इंक्रीज़ हो गई। ठीक है, तो वो कैसे इंक्रीज़ हो, वो कैसे इंप्रूव हो, इस इनका कंसंट्रेशन उस बात पे होता है। जैसे अगर कंपनी के शेयर के मा-, शेयर्स की प्राइसेस मार्केट में चल रही हैं 1500 की, तो कंपनी ये चाहेगी कैसे हम उस 1500 की प्राइसेस को 3000 करें, कि मतलब जो इन्वेस्टर्स हैं वो परचेज करने के लिए रेडी हो जाए हमारे शेयर्स की, ठीक है ये शेयर हमें दीजिए, हम एक शेयर के बदले 3000 रुपया दे देंगे। तो ये चीज़ करना, मतलब शेयर प्राइसेस की जो रेट है ना मार्केट की, मार्केट रेट, वो आपको बढ़ाना, तो वो चीज़ क्या हो गई आपकी, उनका फोकस हो गया, मतलब सेंटर ऑफ फोकस कह सकते हैं हम, ये हो जाता है। अब एक एग्जांपल देखिए, जैसे अगर आप प्रॉफिट सेंटर्ड पर्सन है, मतलब आपका बिजनेस Profit Maximisation पे, आपके फाइनेंशियल मैनेजर सिर्फ प्रॉफिट पे फोकस कर रहे हैं, तो आप कैसे स्ट्रैटेजी अडॉप्ट करेंगे। अगर आपके मैनेजर, आपका जो फाइनेंशियल मैनेजर है वो वेल्थ पे फोकस्ड है, वेल्थ सेंट्रिक है, तो वो कैसा करेगा। तो इसके लिए एक एग्जाम्पल के लिए आप बेस बना सकते हैं, जैसे प्राइसिंग स्ट्रैटेजी है ना। आप अपने प्रोडक्ट, भाई बिजनेस हो रहा है तो चाहे वेल्थ क्रिएट करना हो, चाहे आपको प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना होगा, प्रोडक्ट या गुड्स या सर्विसेज जो भी आप प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी प्राइस तो आप करेंगे। तो प्राइसिंग स्ट्रैटेजी के बेसिस पे अगर हम देखें तो अगर आपके Management का फोकस profit maximisation है तो आप यही चाहेंगे कि किस तरह से हम प्रोडक्ट की प्राइसेस को इंक्रीज़ कर दें।
है ना, क्योंकि ज़्यादा प्राइस करेंगे तो ज़्यादा प्रॉफिट कमाएँगे, है ना। तो उनका मेन अगर प्राइसिंग स्ट्रेटजी, प्राइसिंग की बात कर रहे हैं कि प्राइस के बेसिस पे वो क्या स्ट्रेटजी अडॉप्ट करना चाहेंगे, तो अगर प्रॉफिट सेंटर्ड हैं तो वो क्या चाहेंगे कि हम प्राइस को बढ़ा दें, प्राइस को बढ़ा के हम मार्जिन बढ़ा सकते हैं अपने प्रॉफिट का और हमारी प्रॉफिट इंक्रीज हो जाएगी। लेकिन अगर आप वेल्थ सेंटर्ड मैनेजमेंट हैं, आप वेल्थ ओरिएंटेड फाइनेंशियल मैनेजर हैं, तो आप क्या करेंगे, आप इसका रिवर्स कर सकते हैं, क्योंकि आपका मेन काम क्या है, आपका लॉन्ग टर्म अप्रोच है, आपको मार्केट बिल्ड करना है अपनी कंपनी के लिए, है ना, आपको मार्केट कैप्चर करना है और शेयर के प्राइसेस को बढ़ाना है। तो इट मे बी पॉसिबल कि आप इसका उल्टा करें, आप जो प्रॉफिट अपने प्रोडक्ट की प्रॉफिट को बढ़ाएँगे नहीं, आप प्रोडक्ट की प्रॉफिट को कम करके अपने मार्केट को बनाए रखेंगे, ग्रैब किए रखेंगे, है ना। जैसे आप एग्जाम्पल के लीजिए कि बहुत सारे बिस्किट्स हैं मार्केट में, ठीक है, अलग-अलग बिस्किट्स अलग-अलग प्राइस पे बन रहे हैं, लेकिन आज भी पार्ले जी एग्जिस्ट करता है कितने सालों से, पर ये बिस्किट एग्जिस्ट कर रहा है। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्या किया है, अपनी क्वालिटी चीज़ें रखी, उसकी साइज़ भी कम कर दी, अ, बड़े पैकेट छोटे पैकेट इस तरह से वो लेके आ रहे हैं। लेकिन जो प्राइसिंग उन्होंने फिक्स कर रखी थी कि हम चार रुपये में देंगे या पाँच रुपये में देंगे, तो वो जो प्राइसिंग है ना वो उसके साथ गेम खेलते हैं कि वो हम ऐसे ही रखेंगे जिससे हमारे जो कस्टमर हैं वो मेंटेन रहें और हम मार्केट में अभी भी एग्जिस्ट करें, है ना। तो, अ, ये क्या कर रहे हैं, ये कम प्राइस में भी चीज़ों को अवेलेबल करा के मार्केट को ग्रैब करके रखते हैं, और बट ऑब्वियस सी बात है उससे उनका, अ, गुडविल भी इंक्रीज होगी और उनकी वेल्थ भी क्रिएट होगी। तो that is all about profit maximisation and wealth maximisation. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best. Thank you so much.